मित्रों नमस्कार। हम लोग 2nd grade hindi के इस पाठ्यक्रम में सबसे पहले जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो है varn vichar। वर्ण क्या होता है पहले इसको जान लें हम। एक वर्ण होता है और एक अक्षर होता है। वर्ण का मतलब है कि भाषा में जो ध्वनि हम बोलते हैं, सबसे छोटी ध्वनि जिसके और टुकड़े नहीं हो सकते, मां। अब मां के और टुकड़े नहीं हो सकते, मां नहीं, वो तो मां और आ हो गया। मां, आ, ई, ए, ओ, ल। इसी प्रकार से अनुस्वार और विसर्ग भी, ये सब वर्ण हैं। अब जो प्रश्न हमारे आते हैं वर्णों को लेकर के, वे आते हैं कि इनके उच्चारण में क्या-क्या प्रयत्न होते हैं, किस-किस तरह से बोले जाते हैं हमारे मुंह के द्वारा, या फिर इनका उच्चारण स्थान कौन सा है, इसको लेकर प्रश्न आते रहे। अब इस वर्ण में मोटे रूप से तीन विभाजन हैं, एक स्वर है, एक व्यंजन है और फिर अयोगवाह ध्वनियां हैं। अयोगवाह यानी जिनका योग न स्वर से है न व्यंजन से है, और वे हैं अनुस्वार और विसर्ग। तो स्वर, व्यंजन, अनुस्वार और विसर्ग ये वर्ण हैं। इनके उच्चारण में जो प्रयत्न कहां कहां से होते हैं, कैसे कैसे बोले जाते हैं ये, और इनका उच्चारण स्थान कौन सा है, इससे संबंधित प्रश्न आते हैं। देखो, हम लोग सबसे पहले जो प्रश्न आते रहे हैं उसको देखते हैं। आरपीएससी की teacher 2nd grade में 2010 में जो प्रश्न आया वो स्वर की प्रकृति को जानने के लिए आया। स्वर होते हैं, क्या होते हैं? स्वर घोष होते हैं या अघोष होते हैं, या अल्प प्राण होते हैं या महाप्राण होते हैं। अब देखो, इसमें अल्प प्राण और महाप्राण ये तो व्यंजन की विशेषता है। इनके बोलने में किसमें ज्यादा हवा देते हैं और किसमें कम हवा देते हैं। तो ये अल्प प्राण और महाप्राण की विशेषता स्वरों से संबंधित नहीं है। कुछ लोग स्वरों को अल्प प्राण मान लेते हैं, नहीं। अगर आप और ज्यादा तेजी से हवा देंगे तो वे महाप्राण भी हो सकते हैं, अल्पप्राण भी, अगर कम हवा देंगे तो अल्पप्राण भी हो सकते हैं। लेकिन संस्कृत व्याकरण में और hindi vyakran में दोनों में ही स्वरों के अल्पप्राण और महाप्राण का कोई डिवीजन ही नहीं है। हाँ, स्वर जो हैं वो सब घोष होते हैं, यहां स्वर तंत्री से उच्चरित होते हैं। हमारे यहां पर गले में छोटी छोटी सी स्वर तंत्रियां हैं, यहां कंपन होती है। आप सब गले के हाथ लगा करके बोलेंगे ए, ऊ, थोड़ा हाथ लगाइए, सब अपने अपने गले का हाथ लगाइए, अभी पता लग जाएगा घोष है क्या घोष है। अगर कंपन होते हैं तो घोष है। ई, ऊ, आ, कंपन होती है। देखिए आपका गला कहां पर आया। इसका मतलब स्वर सभी घोष होते हैं, तो इसका मतलब घोष, स्वर घोष होते हैं। ये स्वर की प्रकृति पर प्रश्न आ गया। आगे चलिए देखिए, ये 2011 में अगले वर्ष क्या पूछा गया। निम्नलिखित में से संवृत स्वर है। इसका मतलब स्वरों की और हर व्यंजन की पांच पांच विशेषताएं, पांच पांच, वो पांच पांच विशेषताएं हम पढ़ेंगे और उससे संबंधित सवाल आ गया। संवृत का मतलब है जिसमें मुंह जो है बंद होता है, जैसे ई ई, देखिए मेरा मुंह नहीं खुला हुआ, आ, आ में मुंह खुल गया तो आ तो है विवृत, आ मुंह खुल गया तो विवृत, विवृत यानी खुला हुआ और संवृत यानी बंद। ई ई उ ऊ, तो ई ई और उ ऊ इसमें मुंह बंद रहता है, बहुत पास पास होठ पास पास आ जाते हैं, दांत पास पास आ जाते हैं, देखिए दांत टकराने लग जाते हैं। ई ई उ ऊ, तो ये निम्नलिखित में से संवृत स्वर कौन सा है? ये हमारा ऊ है। आगे देखिए, गे वर्ण बना है। पहली बात तो गे वर्ण नहीं है साहब, ये प्रश्न ही गलत बना हुआ है, बनाने वाले जैसे हैं सो हैं। ये तो दो वर्णों का समूह है और इसमें तो तीन वर्ण है, एक तो है जय, एक है य और इसमें फिर ए और है, तीन वर्ण है जय में। और श्रीमान जी ने प्रश्न पूछा है गै, गै जो है मूलतः जय है, इसका उच्चारण जय माने, जय वर्ण बना है, तो जय वर्ण नहीं है, तीन वर्णों का समूह है, इसमें दो तो है व्यंजन जय और य, और य भी स्वर रहित नहीं है, इसमें अस्वर और है। एनीवे, अब ये तो जो गलत प्रश्न बनते हैं उसकी बात है, लेकिन वो जानना चाहते हैं कि जय वर्ण बना है, तो वर्ण तो किसी से बनता ही नहीं है, वर्ण तो सबसे छोटी इकाई है, तो फिर वह जय वर्ण बनेगा किससे? इसका मतलब जय तो संयुक्ताक्षर है, इनको लिखना चाहिए था जय संयुक्ताक्षर बना है, और वो बना है, इसमें देखो यहां पर इससे बना है। अब पहली बात तो देखो इसके भी हल लगा हुआ है और इसके तो हल लगा हुआ है ही नहीं, तो इसका मतलब यह प्रश्न भी गलत है। मूलतः होना चाहिए जय बिल्कुल ये और ए, तब जाकर के ये हमारा गे बनता है, जय बनता है। हमारा हिंदी में भी इसका उच्चारण गे हो गया है, लेकिन संस्कृत का शुद्ध उच्चारण है जय। चलिए फिर भी हम लोग इसको इससे जोड़ करके देखेंगे, और जय और ये, ये देखिए आप दोनों में हल लगा हुआ है ना, और इधर तो हल लगा हुआ है ही नहीं, इसका मतलब इसमें ए है, तो ए तो फिर यहां पर ए और जोड़ना चाहिए था। चलिए ये हम एग्जामिनर के लिए छोड़ते हैं।
अनुनासिकता गुण है। अब देखिए अनुनासिकता एक अलग चीज है। हमारे स्वर दो प्रकार के होते हैं, आगे पढ़ेंगे, ए और ए। जब ए को मैं तो मुंह से ही बोलते हैं ए, और ए मुंह से भी निकलती है हवा और नाक से भी निकलती है। अगर स्वरों को मुंह के साथ साथ नाक से निकालेंगे तो उसको कहते हैं अनुनासिकता, नासिका से होकर के निकलना। तो ये अनुनासिकता गुण किसका है? ये स्वरों का गुण है, व्यंजन का गुण नहीं है, पदों का नहीं है, शब्दों का नहीं है। स्वर ए, ए, आ, आ, ई, ई, ओके। अभी हम थोड़ा सा इन पे आप लोगों की प्रकृति समझा रहे हैं, उसके साथ साथ मैं थोड़ा सा प्रश्नों का उत्तर भी दे रहा हूं, लेकिन ये बाद में आप लोगों से बाद में ये टेस्ट में आएंगे तब फिर पूछेंगे। अब देखिए 2016 पे आ जाइए, पिछली परीक्षा में आ जाइए। इनमें से कौन सा कथन गलत है? इसका मतलब कथन को लेकर के भी प्रश्न आते हैं। अकंठे ध्वनि है, अकंठे ध्वनि है, जी हां, संस्कृत में कंठे थी, लेकिन ए हिंदी में कोमल तालव्य है। ये कोमल, ये सही आंसर है, लेकिन ये तो आंसर यहां है ही नहीं, तो ठीक है, इसको कंठे मान करके आप सही मान लीजिए, वरना हिंदी में कोमल तालव्य है, संस्कृत में कंठे था। यहां से बोलते थे संस्कृत में ए, और अब बोलते हैं ए ए ए, ये था कंठे ए। संस्कृत के हमारे लोग ए बोलते थे, अब बोलते हैं ऊपर से ए ए ए, तो ये कोमल तालव्य, यहां कोमल तालु है। इसके बाद देखिए स्वर अघोष ध्वनियां होती हैं, तो अभी पहले आ चुका ना, स्वर तो घोष ध्वनि होती है, तो ये बिल्कुल गलत है। ऊ ओष्ठ्य ध्वनि है, बिल्कुल है, ऊ होठों से बोली जा रही है, ये भी सही है, और ये भी सही मान लीजिए, और कै स्पर्श व्यंजन है, ये भी सही है। तो गलत तो ये रहा, स्वर अघोष ध्वनियां होती हैं। देखिए पिछली परीक्षा में स्वर घोष होते हैं ऐसे पूछ लिया, और अब की बार अघोष करके और एक रॉन्ग इसका आंसर बना लिया। तो देखिए कैसे प्रश्न रिपीट होता है अलग अलग ढंग से, ये भी है। अब देखो यहां बात है, अब अगर यहां पर स्वर घोष ध्वनि होती है, अगर मान लीजिए आ जाता स्वर घोष ध्वनियां होती है, ये भी सही होता, ये भी सही होता, ये भी सही होता, तो फिर हम इसको गलत कर सकते थे, क्योंकि हिंदी में कंठ ध्वनि नहीं होकर के कोमल तालव्य। यह है परीक्षा देने का तरीका, उसकी स्ट्रेटेजी। अगर ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, इसका मतलब हिंदी का एग्जामिनर बहुत इंटेलिजेंट है और वो संस्कृत में इसको कंठे ध्वनि मान रहा है और हम हिंदी में भी इसको कंठे ध्वनि मान करके कंठी ध्वनि लिखेंगे, तो वह जानना चाहता है कि क्या संस्कृत व्याकरण से हिंदी में जो व्याकरण में अंतर आ गया है उसको विद्यार्थी जानता है या नहीं, तब जाकर के फिर हम इसको सही करेंगे। लेकिन अब जब ये स्पष्ट रूप से ही यहां पर गलत है, तब फिर हम इसको सही मानेंगे, इसको भी सही मान लेंगे, इसको भी सही मान लेंगे।
इनमें से आगे चलिए, प्रश्न छठा, इनमें से किस विकल्प में सभी ध्वनियाँ दंते हैं? देखो यहाँ पर भी बहुत ही ये, ये चारों ही एक तरह से गलत है। हालाँकि हम लोग तय दंते हैं, थ दंते है, इसमें तय और थ दोनों दंते और ये शय तालव्य है। इसमें तय और द दोनों दंते है, लेकिन ये शय मूर्धन्य है। इसमें द और ध दोनों दंते हैं, लेकिन ये तो है काकल्य है, नीचे अलिजिह्वी है। तो ये तीन तो बिल्कुल ही गलत है। अब संस्कृत में क्या था, तय और थ भी दंते थे और स भी दंते था, लेकिन हिंदी में स अब दंते नहीं है, स वर्त से है, स वर्त से हो गया है। अब ये हिंदी व्याकरणों में भोलानाथ तिवारी की में, उदयनारायण तिवारी की में, हरदेव बाहरी की में, उसमें स सब में वर्त से लिखा हुआ है। न स लय, न स लय तीनों के तीनों वर्त से हैं, और संस्कृत में तीनों के तीनों दंते थे। लेकिन अब हमारे एग्जामिनर्स महोदय ऐसे हैं जो संस्कृत व्याकरण के आधार पर लिखी हुई किताबों को देख करके पेपर बना देते हैं। उन्होंने hindi vyakran का अध्ययन ही नहीं किया। हिंदी में जो भाषा वैज्ञानिक शोध हुई है उसका भी उनको जानकारी नहीं है। इसलिए ढाई हजार वर्ष पहले संस्कृत में अगर स दंते था तो आप भी अभी उसको दंते माने हुए बैठे हैं। तो आप देखिए किस प्रकार से यहाँ पर ये भी गलत है और ये भी गलत है। लेकिन अब क्योंकि परीक्षा देनी है, नंबर लेने हैं, इन्हीं एग्जामिनर महोदय से हमको अंक प्राप्त करने हैं, ऐसी स्थिति में है तो है नहीं दंते, ये मूर्धन्य है, ये तालव्य और ये काकल्य है, इसलिए तीन तो ये गलत हो गए, इसलिए इसको दंते मान करके आगे चलिए, नंबर लीजिए। लेकिन ये स्थितियाँ हैं। ओके, चलिए अब हम लोग varn vichar इसको पढ़ना शुरू करते हैं। ये तो अभी इसका मतलब निष्कर्ष ये निकला कि स्वर और व्यंजन इनकी विशेषताओं पर, इनकी प्रकृति पर प्रश्न पूछे जाते हैं, और यही इस varn vichar के बारे में हमको पढ़ना। देखो सबसे पहले वर्ण किसे कहते हैं? भाषा में उच्चरित अविभाज्य ध्वनि जिसका विभाजन नहीं हो सकता। मैंने कहा था ना, ज्ञ का तो विभाजन हो सकता है, जय, य और ए, ये तो तीन में विभाजित है, इसलिए जय वर्ण जो वर्ण नहीं है। ओके, तो परिभाषा क्या है? अविभाज्य ध्वनि, जैसे ए, अब ए के टुकड़े और टुकड़े किसी और ध्वनि में नहीं कर सकते, ई, ये दो तो हो गए स्वर, क, ब, और ये हो गया अनुस्वार, और ये हो गया विसर्ग। तो आप देखिए इस उदाहरण में ये सब, ये तो हो गए स्वर, ये हो गए व्यंजन, और ये अनुस्वार, ये विसर्ग, ये चारों ही चीजें वर्ण हैं, और अब इनके और टुकड़े नहीं किए जा सकते, इसलिए ये अविभाज्य ध्वनि है।
आगे देखिए, ये स्वर भी हैं और व्यंजन भी है और विसर्ग भी है और अनुस्वार भी है। यहां पर अनुस्वार, अनुस्वार और आप जोड़िए तो ये इस तरह से। अब देखिए स्वर किसे कहते हैं। मैं स्वर और व्यंजन दोनों को साथ साथ आपके सामने रखना चाह रहा हूं क्योंकि इसमें प्रश्न आ सकता है। स्वर की विशेषता पर प्रश्न ऑब्जेक्टिव टाइप बन जाएगा। बिना किसी बाधा के सतत उच्चारण, लगातार आप बोलते रहें। ए, देखो लगातार बोल रहा हूं ना मैं। ऊ, हालांकि होठ गोल हो गए लेकिन इतनी बाधा नहीं हुई कि मैं बोल ही नहीं सकूं, हवा निकल ही नहीं सके। ओ, ए, बिना किसी बाधा के सतत उच्चारण, निरंतर उच्चारण, ये स्वर है। लेकिन मुख में कहीं न कहीं बाधा के उपस्थित होने और फिर बाधा के हटने से उच्चरित ये व्यंजन है। देखिए यह है पा। पहले मैंने दोनों होठों को बंद किया, पा, बाधा खड़ी की, फिर मुंह को खोला, तब जाके आया पा। ता, जीभ को ऊपर दांत के लगा लिया, ता, अवरोध खड़ा किया पहले और उसके बाद में फिर एक साथ उसको खोला। तो देखो मुंह में कहीं न कहीं बाधा की उपस्थित होगी, चाहे जीभ के साथ हो और चाहे होठों के साथ हो, चाहे गले में का, गला बंद कर लिया और फिर गला को खोला का, तो कहीं न कहीं बाधा उपस्थित होगी और फिर हटेगा। दूसरा देखो, बिना किसी अन्य वर्ण की सहायता के उच्चरित होता है। ए, ई, उ बोलने में किसी की जरूरत नहीं है, लेकिन स्वर की सहायता से उच्चरित होते। पा, मैंने बोला, कितना भी जल्दी बोलो पा, तो हल्का सा अ आ जाएगा। इसका मतलब व्यंजन बगैर स्वर के बोला ही नहीं जा सकता। हल्का सा स्वर जरूर आएगा, पा, तो फिर भी अ आया, का, अ, इसका मतलब स्वर तो आएगा ही, बिना स्वर की मदद के। क्यों स्वर क्यों आएगा? जो ही आप किसी मुंह को दबाओगे पा, फिर मुंह को जब खोलोगे तो प के साथ साथ हल्की सी हवा और निकल जाएगी। वो जो हल्की सी हवा निकलेगी वो स्वर है भाई। इसका मतलब व्यंजन बिना स्वर की मदद के नहीं उच्चरित हो सकता। तो स्वर में जबकि ये बात नहीं, स्वर तो अकेला स्वतंत्र बोला जा सकता है। तो देखो इसमें प्रश्न क्या बन गया, वह वर्ण कौन सा है जिसको सतत बोला जा सकता है? स्वर।
वह वर्ण कौन सा है जो व्यंजन की मदद करता है और उच्चारण करने में मदद करता है? स्वर। वह वह व्यंज वह वर्ण कौन सा है जो किसी अन्य वर्ण की सहायता के भी उच्चारित हो सकता है? स्वर। तो इसका मतलब स्वर और व्यंजन, इसकी बात होगी। अब देखो ऐसे ही विसर्ग है और ये अनुस्वार है। ये जो हल्का सा है बोलते हैं, अतः, देखो ये अत है और यहां पर ये लगा दिया विसर्ग, अतः, तो ये है जैसा है नहीं, अतः हल्का सा अह, ये जो अह है इसको विसर्ग कहते हैं। और ये संसार, ये देखो संसार से के ऊपर ये जो बिंदी आ गई, इसको कहते हैं अनुस्वार। <coughs> ये भी एक वर्ण है, ये न नहीं है मित्रों। जैसे अगर न हो, मान लो इसमें देखिए बारीकी से देखिए, मैंने स के पहले आधा न लिख दिया, हमको लगता है कि ये न जैसा ही है, जी नहीं। अगर इसको मैं आधा न हो के आधार पे इसको मैं बोलूंगा तो क्या बोलूंगा? संसार, संसार। इसका उच्चारण तो संसार है, नहीं लिखा है तो नहीं बोलूंगा मैं संसार, लेकिन ये संसार नहीं है, इसका उच्चारण है संसार, सन सन। इसका मतलब न नहीं है, न से फर्क है। तो अनुस्वार न जैसा नहीं होता और ये अलग ध्वनि है। तो ये आ, य, र, ल, व, श, श, स और है, इन आठों व्यंजनों के पहले नाक से बोला जाता है, उसको अनुस्वार कहते हैं। जैसे संयम, यह के पहले बोला जा रहा है, ये रहा, ये के पहले। संरक्षक, संरक्षक, ये रे के पहले बोला जाए, इस रे के पहले बोला जा रहा है संरक्षक। यह है सन लय, लय के पहले बोला जा रहा है, इसको अनुस्वार कहते हैं। तो य र ल व श स से के पहले जो नाक से निकलती है ध्वनि, उसको अनुस्वार कहते हैं। ये स्वर और व्यंजन दोनों से अलग होती है। तो विसर्ग बिल्कुल है से फर्क है, ये अलग प्रकार की ध्वनि है, और अनु जो अनुस्वार है ये भी अलग प्रकार की ध्वनि है। इसलिए इन दोनों को क्या बोलते हैं? अयोगवाह है, अयोगवाह है, इसके पहले ए लगा हुआ है, यानी जिसका न स्वर से योग है और न व्यंजन से योग है। स्वर और व्यंजन दोनों से जिसका उच्चारण भिन्न होता है उसको अयोगवाह भी कहते हैं। अयोगवाह दोनों को कहते हैं, विसर्ग को भी कहते हैं और अनुस्वार को भी कहते हैं। तो मित्रों, वर्ण हो गए एक स्वर, एक हो गए व्यंजन, एक विसर्ग और एक अनुस्वार। चलिए ये आपका अनुस्वार जिसके बारे में हमने बात कर ली। अब अयोगवाह है हमारा, न स्वर से मेल और न व्यंजन से, स्वर और व्यंजन दोनों से भिन्न है, इसलिए चलिए हिंदी स्वर की बात करते हैं। अब हम सबसे पहले स्वरों को लेते हैं और स्वरों की पांच पांच विशेषताएं याद करनी और ये हो जाएंगी। ये वो टॉपिक है मित्रों जिसमें नंबर नहीं खोने, हंड्रेड परसेंट नंबर लेकर के उठेंगे। इस स्वर के, व्यंजन के, इसके से संबंधित पांच पांच विशेषताएं पक्की हो जाएंगी। बस थोड़ा सा कंसंट्रेशन रखिए अच्छी तरह से। और इसमें कई घपले हैं, वो घपले आपके सामने आते जाएंगे और वो घपले ऐसे भी बताऊंगा मैं जो पेपर में भी गलती से आ जाएंगे। लेकिन सही स्टैंड क्या है hindi vyakran का, hindi vyakran का, वो मैं आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। और वो मेरा स्टैंड नहीं है, वो hindi vyakran पर शोध करने वाले हमारे बड़े जो भाषा वैज्ञानिक है उनका स्टैंड है, वो पढ़ाऊंगा मैं आपको। चलिए देखिए, आ, हिंदी में स्वर हैं ग्यारह, लेकिन ग्यारह कौन कौन से हैं? ए, आ और यह है अ, जो आप कॉलेज में लिखते हैं कॉलेज, जो लिखेंगे आप हॉल, हम हॉल में बैठे हैं, जो आप लिखेंगे डॉक्टर, ये सब अंग्रेजी के शब्द हैं, कॉलेज, हॉल, डॉक्टर। तो अंग्रेजी मित्रों एक अ ध्वनि है, आ और ओ के बीच। ये देखो, ये तो है आ और ये है ओ और इसके बीच है अ। आ, अ, ओ, मेरे होठों की तरफ देखिए, आ, आ, अ, ओ। तो देखिए बिल्कुल गोल हो गए। तो आ में तो खुला रहता है, होठ खुले रहते हैं आ, और ओ में बिल्कुल गोल हो जाते हैं आ, ओ, और इन दोनों के बीच की अंग्रेजी का स्वर है अ, आ, अ, ओ। तो ये अलग से ध्वनि है, ये संस्कृत में नहीं था ये स्वर, ये अंग्रेजी के शब्दों में काम में आता है। तो डॉक्टर, बॉल, बाल नहीं, ये देखो, ये रहा बाल, ये बाल, ये रे बाल, ये रहा बोल, बोल, जल्दी बोल, सच बोल, बोल, और ये है बॉल, ये बॉल है, ये क्रिकेट की बॉल है, बॉल। तो देखिए बाल, बॉल, बोल, ये आ, अ, ओ। तो मित्रों ये अलग से स्वर है और ये गृहीत है, हमने हमने इसको ग्रहण किया है। किससे किया है? अंग्रेजी से ग्रहण किया है। ये संस्कृत में नहीं थी, संस्कृत जमाने में हिंदी थी नहीं, तो हमने ये ले लिया। इसको ध्यान रखिए। और इसका लिपि चिन्ह भी ये कर दिया, चंद्र, चंद्र बिंदी अलग होती है, यह है चंद्र, ये लिपि चिन्ह कर दिया, इस इसके ऊपर ये लिपि चिन्ह हो गया अ। तो देखो हमने इसको ग्रहण कर लिया। ये तीसरा स्वर है, इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए।
ई के बारे में जानते हैं, बड़ी ई के बारे में जानते हैं, ऊ ऊ। अब देखो यहां पर मैंने एक स्वर नहीं लिखा, वह है री। अब यह बिल्कुल कोई विवाद का विषय नहीं है। संस्कृत में री स्वर था और री नहीं था, दीर्घ री भी था, री। तो ये दोनों के दोनों संस्कृत भाषा के स्वर हैं और संस्कृत की व्याकरण में इनको स्वर माना गया है। और संस्कृत के जो तत्सम शब्द हैं उनमें हम इनको लिखते भी ऐसे ही हैं। लेकिन मित्रों, भाषा का मतलब उच्चारण से, ये ध्यान रखिएगा। अगर आप भाषा को लिखित से नहीं, भाषा का मतलब भाष, बोलना, लिखना तो लिपि अलग है, जिसमें लिखा जाता वो हिंदी नहीं है, वो देवनागरी लिपि है, और जो बोलते हैं हम वो हमारी हिंदी भाषा है। तो भाषा का संबंध हमेशा उच्चारण से, लेखन से नहीं। जो लोग लिपि और भाषा में ढंग से अंतर नहीं कर पाते वो लिपि के आधार पर हिंदी को परिभाषित कर देते हैं और हिंदी को लिपि में लेके ले जाते हैं और उनको समझ में नहीं आता ये क्या है। जो लिखा जाता है उसको अक्षर कहते हैं और जो बोला जाता है उसको वर्ण कहते हैं। लोगों ने वर्ण को अक्षर समझ लिया, ये भी नहीं। वर्ण, वर्ण उच्चरित रूप है और अक्षर लिखित रूप है। वह निरक्षर है, नहीं निरक्षर नहीं, वो साक्षर है। बताइए निरक्षर का अर्थ क्या हुआ? उसको लिखा हुआ ये सब नहीं आता, इसलिए निरक्षर है, उसको अक्षर का ज्ञान नहीं है। तो फिर अक्षर का अर्थ क्या हुआ? लिखित रूप। किसका लिखित रूप? वर्ण का लिखित रूप। नहीं नहीं, वो साक्षर हो गया है। क्या अर्थ हुआ? उसको अक्षर ज्ञान हो गया है, उसको लिपि का ज्ञान हो गया है, ए आई क ख ग क खा की की जानता है वो। तो इसका मतलब अक्षर क्या हुआ? लिखित रूप हुआ। और उसका उच्चरित रूप क्या है? वर्ण। अभी हम जो पढ़ रहे हैं देवनागरी लिपि नहीं पढ़ रहे, हम हिंदी भाषा पढ़ रहे हैं। हिंदी भाषा का मतलब भाषित रूप, उच्चरित रूप। तो हम लोग ये जो री है इसको ऐसे बोलते हैं, ये ऋतु, इसका उच्चारण क्या होता है? ऋतु, आर आई टी यू, ये ऋतु करते हैं। ये आर क्या है, ये रे क्या है? ये तो व्यंजन है, ये तो व्यंजन बन गया। इसका उच्चारण तो रे करते हैं, रे ऋतु। तो इसलिए ये जो री है ये कभी स्वर था। अगर आप लोग बहुत अच्छी तरह से समझना चाहते हो और समझना चाहिए, क्योंकि वरना तो ये आप जिंदगी भर इसमें रहेंगे कि नहीं, री स्वर है कि नहीं, व्यंजन है। देखो हम ये ई ऐसे बोलते हैं और इसमें ये जो जीभ है ये इसके टच नहीं करती। आप बोल के देखिए, ई, ई में जीभ, ये जीभ दूर है, ये इसको टच, इसको टच नहीं कर रही है, ये स्वर है। अगर ये टच कर जाएगी तो व्यंजन हो जाएगा। देखो यहां पर यह है र, र, र बोलिए, जीभ टच कर रही है, र, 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 ई, र, ई, र, ई में टच नहीं करती, दूर खींची रहती है, र में व्यंजन टच करती है। अब अगर ये बाधा पैदा हो गई, बाधा हो गई ना पैदा, अभी हमने परिभाषा पढ़ी थी ना व्यंजन की, अगर मुंह में कहीं पर भी बाधा खड़ी हो और फिर बाधा हटे, वो व्यंजन है। और जिसको लगातार बोल सके, कोई बाधा की जरूरत नहीं, वो स्वर है। ई लगातार बोल सकते हैं, र को लगातार नहीं बोल सकते। र जीभ लगी, टच हुई, जीभ अलग हुई, र बोला, र जीभ को लगाया ऊपर मूर्धा पे और वापस खींच लिया, र। तो ये टच जब कर गई, ये व्यंजन है। अब जिसको हम री बोलते हैं, री, तो आप बोल के देखिए जीभ टच करती है कि नहीं री बोलने में। ऋतु, री, री टच कर रही है ना, जब टच कर रही है री, री में बोल क्या रहे हैं, रे और ई बोल रहे हैं, तो आप रे बोल रहे हैं, रे का मतलब आप व्यंजन बोल रहे हैं, इसका उच्चारण तो व्यंजन जैसा हो रहा है, री। फिर संस्कृत में स्वर क्यों था? संस्कृत वाले इसको री नहीं बोलते थे, ये री नहीं बोलते थे संस्कृत वाले। संस्कृत वाले ये जीभ दूर रहती थी और ऐसे इसको री बोलते थे, री। मैं जीभ दूर, दूर खींच करके, दूर रख करके बोल रहा हूं, री री री। ये स्वर था, ये संस्कृत में स्वर था, और ये यहां से दूर, इतनी दूर रह करके री बोला जाता था, री री, ये और ये। अब क्या हुआ आगे चल करके ये यहां टच कर गई और टच करते ही इसका उच्चारण हो गया री, री। अब देखिए री, री में जीभ टच कर गई, इसका मतलब ये स्वर नहीं रहा, ये पाली में ही री हो गया था, केवल संस्कृत में ही री था और पाली भाषा जो ढाई हजार वर्ष पहले आ गई उसी में री बन गया। फिर प्राकृत और अपभ्रंश और फिर हिंदी, उसमें यही चला आ रहा है। ढाई हजार वर्ष पहले परिवर्तन हो चुका है इस री स्वर का।
लेकिन अभी भी हम 2018 में भी हमारी जो किताबें लिखी पड़ी हैं, छपी पड़ी हैं, जिनको पता नहीं है कि इसका उच्चारण क्या हो गया, वो अभी भी हिंदी में री को स्वर मान रहे हैं। भोलानाथ तिवारी किताब देखिए, उदयनारायण तिवारी किताब देखिए, वहां पर री को स्वर नहीं माना गया है। री स्वर नहीं है, री का उच्चारण अब व्यंजन की तरह होता है। कोई भी जीभ को दूर खींच करके री नहीं बोलता, सीधे यहां लगाते हैं और इसको बोलते हैं री। र री, जीभ को टच करते हैं, जीभ को टच करते ही ये स्वर नहीं होकर के व्यंजन हो गया। इसलिए मित्रों यहां पर री स्वर नहीं होगा। अब ए आई ओ औ, ये हमारे अब ग्यारह स्वर हो गए। इसमें ये गृहीत हो गया, बहुतों को इसका भी पता नहीं कि गृहीत हो चुका है, अंग्रेजी से ग्रहण कर लिया ये पता नहीं है। और वे इसके स्थान पर री को जोड़ करके ग्यारह स्वर बताते हैं। ग्यारह स्वर ऐसे नहीं है, ग्यारह स्वर हैं ये सब, जिसमें री नहीं है क्योंकि वो व्यंजन की तरह उच्चारित होता है, और ये हमने अंग्रेजी से ग्रहण कर लिया है। और धड़ल्ले से डॉक्टर बॉल, कोई भी चिकित्सक नहीं बोलता, सब डॉक्टर बोलते हैं। कोई भी गेंद नहीं बोलता, बॉल बोलते हैं। कॉलेज बोलते हैं, महाविद्यालय कोई नहीं बोलता कि मैं महाविद्यालय जा रहा हूं, मैं कॉलेज जा रहा हूं। इतना कॉमन हो चुके हैं ये शब्द, और ये अब हमारी भाषा के शब्द हो चुके हैं। तो इनको हमने अपना लिया, अपना लिया तो इनके लिए हमने और लिखने को भी नया रूप इसका प्राप्त कर लिया। तो मित्रों हमारे ये ग्यारह स्वर हैं। चलिए ये बात यह है, री एवं री संस्कृत भाषा में प्रयुक्त स्वर हैं, ये हिंदी में स्वर नहीं रहे। री का उच्चारण री हो गया, रे व्यंजन की तरह इसका उच्चारण है, अतः स्वर नहीं है। ये बात हमारी स्पष्ट हो गई, मैं कर चुका हूं। औ अंग्रेजी भाषा से गृहीत स्वर है, और ये उदयनारायण तिवारी, भोलानाथ तिवारी, हरदेव बहारी, इनकी मूल किताबों को आप पढ़िए, वहां सब कुछ यही लिखा हुआ है कि री हमारा स्वर नहीं है और औ हमने अंग्रेजी से ले लिया है। तो मित्रों ये हमारी स्थिति इनकी है। अब तो सवाल तो वर्गीकरण का है, कितने इसकी प्रकृति है? पांच। अब इसमें पहला देखिए, पहला वर्गीकरण है ह्रस्व और दीर्घ। ह्रस्व का मतलब है जिसके बोलने में समय कम लगे, और दीर्घ का मतलब है जिसके बोलने में समय ज्यादा लगे, इससे दुगना होता है। और आप छंद भी पढ़ेंगे, आपको मालूम है ह्रस्व की मात्रा है लघु और इसकी है ये गुरु, ये लघु और गुरु है मात्रा, क्योंकि इसके ह्रस्व के बोलने में समय लगता है कम और ठीक इससे दुगना समय लगता है दीर्घ में, इसलिए ह्रस्व और दीर्घ ये दो हैं हमारे। बहुत सरल है, आप सब जानते हैं। देखिए वर्णों के वर्गीकरण के आधार एक और समझ लीजिए, दो होते हैं। ये आ चुका है प्रश्न, वर्णों को कितने आधारों पर वर्गीकृत किया गया है, बांटा गया है? दो आधार पर है तो पांच विशेषताएं, लेकिन जो चार विशेषताएं, ये चार विशेषताएं प्रयत्न को लेकर है, और एक जो विशेषता आखिर मिलेगी वो उच्चारण स्थान को लेकर है। लेकिन आधार दो हैं, उच्चारण स्थान और प्रयत्न। आ, अब देखिए स्वर के उच्चारण में लगने वाला समय, और इसके आधार पर हमारे यहां पर हो गया ह्रस्व स्वर कम समय में उच्चारित और दीर्घ स्वर अधिक समय, दुगना समय इसको लगता है। और इसमें हमारे ह्रस्व स्वर हैं ए, ई, उ, तीन। संस्कृत में री स्वर था और ये भी ह्रस्व था, लेकिन जब री अब हिंदी में स्वर ही नहीं रहा तो फिर हम ह्रस्व स्वर में इसको शामिल कर ही कैसे सकते हैं। लोगों ने इसको शामिल करके और चार हमारे ह्रस्व स्वर मान लिए हैं। उनको hindi vyakran का पता नहीं, वो संस्कृत व्याकरण के आधार पर री को स्वर माने बैठे हैं। और दीर्घ स्वर है हमारे ये आठ, जिसमें ये नया स्वर भी जुड़ गया औ, ये भी दीर्घ है। तो कुल मिलाकर के आठ और तीन ग्यारह स्वर हो गए और तीन ह्रस्व हैं। कुछ लोग भ्रांति से देखे कहां गलती हो सकती है। ए, ये ए और आ, ये छोटी और ये बड़ी, और ये छोटा ऊ और ये बड़ा ऊ, ऐसे इसको छोटा ए मान लेते हैं और इसको बड़ा ए मान लेते हैं, और इसको लोग ह्रस्व मान लेते हैं। जी ह्रस्व नहीं है, ये गुरु है, ये भी गुरु है। इसका मतलब ए भी और आई भी और औ, ये तो चारों के चारों दीर्घ है, और ए, ओ, आ, औ, ई और उ, ये भी दीर्घ है। अब चलिए सर, छंद में लघु मात्रा जो है वो ये ऐसे होती है और दीर्घ स्वर की मात्रा होती है ये होती है, जो आगे पढ़ेंगे हम लोग। अब मित्रों ये देखो हिंदी स्वरों का वर्गीकरण, ये एक शानदार स्वर चित्र है और ये स्वर चित्र आपको उदयनारायण तिवारी किताब मिल जाएगा, भोलानाथ तिवारी किताब मिल जाएगा, स्टैंडर्ड की सब भाषा विज्ञान की किताबों में ये मिलता है। ये देखो ये कैसे ऐसा सा यों बना हुआ है, यों सीधा नहीं बन करके यों बना है। ये ऐसा क्यों बना, ये क्या चीज है? इसमें ई ई ऊपर क्यों है, ऊ ऊपर क्यों है, फिर ए क्यों है, फिर नीचे आई क्यों है, ये इस तरह का विभाजन कैसे है? उसका आधार है हमारे मुंह में जीभ की स्थिति। मित्रों मैं यहां पर एक चित्र बना रहा हूं। अब देखो हमारी जीभ यों लेटी रहती है, ए जबड़े पे रहती है, ए यहां पर है हमारा ए, तो ये देख लीजिए ए, इसके बाद आ, ए, आ, आ में जबड़ा नीचे आ जाता है, ए आ, और ए को तो बोलते हैं यहां से ए आ, आ को पीछे से बोलते हैं। तो जो आ है वो ऐसे नीचे भी आ गया और पीछे की ओर भी आ गया।
तो ए तो बीच से बोला जाता है, ए, इसलिए मध्य स्वर कहलाता है, ए। और ये आ, ये आ की स्थिति हो गई, अ थोड़ा और ऊपर की स्थिति ये हो गई। अब देखिए ई, ये हमारी जीभ यहां से उठेगी और यहां जाएगी, तो यहीं से ई, और थोड़ी सी जीभ और यूं हो गई और ये बन जाएगी ई, ई ई। तो साहब ये जीभ जो, अगर ये जीभ ऐसे लेटी रहती है तो ए है, और ये जीभ यहां चली गई तो ये हो गई ई ई। और इसके बाद ऊ, ये जीभ यों ऊपर ऐसे जाती है, ये ऊ की स्थिति है और बड़े ऊ की स्थिति है। देखो आपको लगेगा नहीं साहब हम तो ऊ में होठ गोल करते हैं, जीभ तो हमारी ऐसी रहती है। जी नहीं, जीभ पे ध्यान दीजिए, मैं बोल रहा हूं और आप भी अपना बोलिए। होठ तो गोल होते ही ऊ बोलने में, ऊ, लेकिन जीभ का क्या हाल हुआ? देखो ए के बाद ऊ बोलिए, पता लग जाएगा आपको। ए ऊ, जोर से बोलिए, ए ऊ, और जीभ पे ध्यान दीजिए, ए लेटी हुई है, ऊ जीभ ऊपर उठ रही है, ऐसे ऐसे ऊपर उठ रही है, ए ऊ, तो जीभ ऊपर जाती है। ये ऊपर जाने की ये रही स्थिति ऊ और ऊ में। तो ये हमारा ई और ये हमारा ऊ है। तो ये देखो ये ई और ये हमारा ऊ है। मैं बता रहा हूं कि ये डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसको ये डायग्राम रट गया वो स्वरों की पांचों विशेषताएं सही करके आ जाएगा। लेकिन ये तो समझो कि ये डायग्राम ऐसा बना क्यों है। ये डायग्राम बना है हमारी जीभ की स्थिति के आधार पर। तो देखो ई ई में ऐसे जाती है, ये रे ई, और ऊ में ऐसे जाती है और ये रहा हमारा ऊ, और ए में ये रहती ए, और फिर ये आ नीचे हो गया और फिर अ हो गया। अब जीभ अगर यहां जाएगी तो यह है ए, और जीभ और थोड़ी सी नीचे आएगी तो यह होगा आई। देखिए बोल के देखिए, ए ए ई, ए ए ई, और इसी ए से नीचे आई है, आई, ए आई ए ई। जीभ और ऊपर यूं उठती उठती चली जाएगी, ए ए ए ई, ऐसे ही ए आ औ ओ उ। तो मित्रों ये जो डायग्राम है ये मूलतः स्वरों के बोलते समय हमारी जीभ की स्थिति कैसी रहती है इसके आधार पर बना है। अब देखो ये हमारे आगे की तरफ जाते हैं तो ई ई ए आई, जीभ आगे जा रही है, ई ई ए आई, इसलिए ये हमारे अग्रस्वर हो गए।
ये हमारा मध्य हो गया है और बाकी सब पश्च स्वर हो गए, उ उ ओ औ आ। तो देखो ये अग्र है, ये मध्य है और ये पश्च है। इस आधार पर ये हमारा एक चित्र बना है। तो स्वरों का उच्चारण करते समय मुख में जो जीभ की स्थिति रहती है उसके आधार पर ये डायग्राम बना हुआ है। ये बार बार आएगा, इसलिए आपको अच्छी तरह समझ लीजिए। अब इसके समझने में इतनी सी बात है मित्रों, इस डायग्राम का इधर जो कोना है वह तो है छोटी ई और बड़ी का एक साथ, एक ही पॉइंट पर है ये दोनों। और इधर का जो कोना है इस पर है उ और उ, इधर है ई और ई और इधर है उ और उ। अब इधर देखो ई और ई में नीचे ये लाइन खींची, इधर है ए और इधर है ओ, तो ई से नीचे ए और उ से नीचे ओ, फिर ए से नीचे आई और ओ से नीचे औ, इधर आई और इधर औ, और ये ए है ही मध्य। इसमें सबसे नीचे ये है आ, और इसके दोनों के आ और औ के बीच में है औ। इसको अच्छी तरह से समझ लीजिए। ऊपर आपको ये दो तीन चार बार हाथ से ड्रॉ करना पड़ेगा ये डायग्राम, और डायग्राम ऐसे बना लीजिए, ये बना लीजिए, ये बना लीजिए, ये बना लीजिए, और इसमें दो लाइन बीच में खींच दीजिए और एक लाइन सेंटर के लिए ये खींच लीजिए। ये डायग्राम बनाइए और इस डायग्राम बना करके इसमें लिखिए इधर ई ई, फिर ए और फिर आई, इधर उ उ, फिर ओ और औ, और बीच में यहां पर ए, और इस कोने पर आ, और यहां इन दोनों के बीच में यहां पर औ। चार पांच छह बार इस डायग्राम को लिखिए। ये आपके दिमाग में खुद जाना चाहिए। जिसके दिमाग में खुद गया, अभी देखने वाले हैं आप, आगे चल करके स्वरों की सब विशेषताएं ठीक हो जाएंगी, सब याद हो जाएंगी इस डायग्राम से। बहुत वहां पर परीक्षा में भी रफ कॉपी मिलेगी, आप रफ कॉपी में वहां जाकर के डायग्राम बना सकते हैं। और स्वर से संबंधित जो भी इसकी विशेषता संबंधी जो भी प्रश्न आए उसका आप उत्तर दे सकते हैं। देखो कैसे उत्तर देंगे अभी, अभी देखिए आप। आ, देखो संवृत और विवृत। पहले तो समझिए संवृत, संवृत का मतलब है बंद और विवृत का मतलब है खुला, उसका विपरीत है। क्या बंद और क्या खुला? मुंह, आ, मुंह बंद है, खुला है, आ खुला है, तो ये विवृत है। ये रहा विवृत का अर्थ है खुला और इस संवृत का अर्थ है ये बंद। लिखा हुआ है सब आपके पास। तो देखो साहब, ये संवृत कौन कौन से स्वर हैं? ये चार स्वर हैं, ये चारों संवृत हैं। क्यों? मुंह बंद रहता है। ई ई, देखिए सही, ऊपर के नीचे के दांत टकरा रहे हैं आपके। ई ई, ऊ ऊ, दाढ़ें टकरा रही हैं आपकी। ऊ ऊ, ई ई। अगर ई ई और ऊ के बोलने में दाढ़ें पास पास में आ गई, दांत पास पास में आ गए, तो मुंह बंद हो गया ना। ई ई, ऊ ऊ, तो ये चार स्वर हमारे संवृत हैं। अब देखिए इसके बाद जो ही ई के बाद में ए पर आएंगे, मुंह खुलेगा। बोल के देखिए, ई ए, ई ए, मुंह खुला, ई ए, उ ओ, उ ओ, ये खुला मुंह। इसका मतलब आधा जो है आधा बंद है, तो इसको कहा अर्ध संवृत। ये दोनों अर्ध संवृत हैं, ए और ओ। ये डायग्राम ध्यान रखिए, ई ई संवृत, उ ऊ संवृत। ई के बाद आता है ए और ऊ के बाद आता है ओ, ये अर्ध संवृत। तो संवृत के पड़ोस में कौन सा है? अर्ध संवृत। ये संवृत के पड़ोस में है अर्ध संवृत। और उसके बाद में आ पर आइए सीधे आप। आ विवृत आप जानते हैं, आ एक ही स्वर है विवृत। अब इसके पड़ोस में जो चारों के चारों ये हैं अर्धविवृत, आई और औ, ए और आ। इसका मतलब क्या हुआ साहब? इसका मतलब ये जो संवृत और विवृत के आधार पर जो विशेषता है, इसके चार भाग हो गए। एक हो गया संवृत, एक हो गया अर्धसंवृत, एक हो गया अर्धविवृत और एक हो गया विवृत। चार भाग है। तो समझिए मित्रों, इसमें सबसे ऊपर ई और ई उ संवृत, ई का पड़ोसी ए और ऊ का पड़ोसी ओ अर्ध संवृत, और आ विवृत। बाकी बच गए आई और औ और ए और आ। इसको याद करने की जरूरत नहीं है, तीन को याद कर लीजिए। ई ई संवृत, उ ऊ संवृत, ई का पड़ो ई का पड़ोसी ए अर्ध संवृत, ऊ का पड़ोसी ओ अर्ध संवृत, और आ हमारा विवृत है ही। बाकी बच गए आई और औ, ए और आ, ये अपने आप में अर्ध विवृत हो गए क्योंकि विवृत के पड़ोसी हैं। अब आप यहां थोड़ा सा कह सकते हो कि साहब संवृत मीन्स बंद, अर्ध संवृत मीन्स आधा बंद, और विवृत मीन्स खुला, और अर्ध विवृत मीन्स आधा खुला। तो साहब जो आधा बंद है ये तो है आधा बंद, आधा बंद है, और यह है आधा खुला। तो कि साहब ये क्या चक्कर है, जो आधा बंद है और आधा खुला एक ही तो बात हो गई। मित्रों ये टेक्निकल वर्ड्स हैं, जो सबसे ज्यादा जिसमें बंद रहता है उसको कहा संवृत, थोड़ा और खुल गया उसको कहा अर्ध संवृत, फिर थोड़ा और खुल गया उसको कह दिया अर्ध विवृत, और जिसमें पूरा मुंह खुल गया उसको कह दिया विवृत। ये मुंह के खुलने के आधार पर चार स्टेजेज हैं, संवृत, अर्ध संवृत और अर्धविवृत और विवृत। इसको याद कर लीजिए, ये डायग्राम याद करा देगा। यह है ई और उ, उ संवृत, ई का पड़ोसी ए, आ और ओ अर्ध संवृत, आ है विवृत और बाकी बच गए सो अर्ध विवृत। ये स्वरों की दूसरी महत्वपूर्ण विशेषता हो गई। अब देखो ये लिखा हुआ है संवृत ई ई उ उ, अर्ध संवृत ए और ओ, विवृत आ और अर्ध विवृत ए आई और ए आ। अब देखिए तीसरी विशेषता पे चलते हैं। ये घर पे जाकर के आपको देखना है, घर पे जाकर के डायग्राम बनाना है और डायग्राम बना करके इन विशेषताओं को आपको याद करना है। अगर घर पे आप नहीं करोगे तो ये उड़ जाएगा और घर पे कर लोगे तो पक्के नंबर आएंगे। मैं अभी धीरे आगे तक के अभ्यास कराऊंगा, देखिए क्या पक्के बनते हैं आप। यही हिंदी स्वरों का वर्गीकरण चल रहा है। अब किस पर है मुख, आमुख कैसा हो रहा है? वृत्त, वृत्त यानी गोल घेरा, सर्किल, सर्किल को कहे वृत्त, और अवृत्त मीन्स गोल नहीं, ऐसा। तो देखो भाई, ऊ ऊ हो गए ना होठ गोल, और ई, ई में यो होठ हो गए ई ई, तो ऊ ऊ गोल है और ई ई गोल नहीं है। अब देखो इसके आधार पर स्वरों की क्या विशेषताएं बनती है। होठों के गोल होने या गोल न होने के आधार पर यह वर्गीकरण है। अगर गोल हो गए तो वृत्त आमुखी, वृत्तामुखी, और गोल नहीं हुए तो अवृत्तामुखी। गोल नहीं हुए, गोल नहीं हुए तो फिर क्या हुए? तो फिर चपटे ही रह गए। अब देखो वृत्तामुखी होठ गोल, उ उ ओ ओ औ, पांच है सब। देखिए ये पांच, मेरे होठों की तरफ देखिए, उ उ ओ औ औ, गोल ही बने हुए हैं। उ उ ओ औ औ। और ये देखिए, ये हमारे छह, ई ई ए आई ए आ। आ में मुंह खुला तो है, गोल नहीं हुआ, गोल अब होगा देखिए, आ औ, आ औ।
फिर औ, ओ, उ उ, फर्दर गोली होते गए। बहुत सरल है मित्रों। इधर ये शुरू के पांच, ये वृत्तामुखी हैं। पांच को याद कर लो, और याद नहीं करने की जरूरत है। अरे बाबा अपने होठ तो आपके पास है ना, बोल के देख लो ना, उ उ ओ औ औ, होठ गोल है। तो ये पांच हमारे हैं, और बाकी बच गए उनको छोड़ दो, वह वृत्तामुखी है। याद कीजिए पांच, पांच वृत्तामुखी, बाकी को छोड़ दीजिए, वो तो अवृत्तामुखी हो गए। तो इसमें रटने की बात नहीं है, समझने की बात है। उ उ ओ औ औ, ये पांच वृत्तामुखी और बाकी अवृत्तामुखी। अब चलिए आगे देखिए, आ फिर वर्गीकरण पर चल रहे हैं। मुंह में जीभ की स्थिति को लेकर देखो, स्वर के उच्चारण में जीभ के आगे या पीछे जाने के आधार पर, जीभ इसमें आगे जा रही है ऐसे ई ई ए आई, तो चारों में जीभ आगे जा रही है, इसलिए चारों के चारों क्या हैं, ये अग्र स्वर है। ये आगे की स्थिति है, ये मुंह के आगे की स्थिति है, इसलिए अग्रस्वर चार। इसमें भी इसमें भी रटने की बात नहीं है। आपके पास जीभ है, बोल के देख लीजिए, ई ई ए आई, जीभ आगे तो जा रही है, ई ई ए आई आगे जा रही है, तो ये हमारे ओ आगे चले गए। तो देखिए इसमें जीभ आगे जा रही है हमारी, तो ये हमारी अग्रस्वर हो गए। ये बीच में रहता है, ए मध्य स्वर है, ए जीभ यों लेटी रहती है ए, और बाकी सब क्या है, ये ये है पश्च स्वर, ये पश्च, और ये है मध्य, और ये है अग्र। बहुत सरल है। आप तो अग्र को तो इसको याद कर लीजिए, ई ई ए आई, और एक ए को याद कर लीजिए मध्य, इसको याद करने की जरूरत नहीं है, ये अपने आप ही पश्च छूट गया सो पश्च। तो देखो अग्र स्वर ई ई ए आई याद कर लीजिए और मध्य स्वर ए याद कर लीजिए, बाकी सो बच गए सो पश्च स्वर। इतना मुश्किल नहीं है, बशर्ते कि ये डायग्राम आपका अच्छा हो, पक्का हो। अब देखिए मुख विवीर में उच्चारण स्थान, तो स्थान के आधार पर है। देखो जीभ कहां पर जा रही है इसमें, ये हमारा ई ई देखो ये ई ई यहां से बोला जाता है और इस स्थान को कहते हैं तालु, और तालु होने के कारण ई ई कहलाता है तालव्य। तो ये तालव्य हो गया सब, क्योंकि जीभ कहां जा रही है? तालु के पास। ई ई ये आगे का भाग, ये तालु है, कठोर तालु है, यहां पर जा रही है। उ ऊ ओष्ठ है, जीभ जो हवा निकल रही है वो होठों से निकल रही है। उ ऊ ये ओष्ठ है। जी ई ई ई में आवाज निकल रही है तालु से, जीभ तालु के पास जा रही है और इसलिए ई ई तालव्य, ये उच्चारण स्थान पे ई ई तालव्य है और उ ऊ ओष्ठ्य है। अब देखिए ई के बाद में आइए ए आई, और ये तालु कंठ है। तालु कंठ कैसे हुआ? ए देखो ई सिर्फ तालु से हवा निकल रही है, तालु से आवाज आ रही है, ई यहीं से आवाज आ रही है। ए जीभ तो तालु पे गई, तालु, और आवाज आ रही कंठ से, ए ई, ई में आवाज यहां से आ रही है, ए कंठ से, इसलिए ए और आई क्या कहलाए? तालु कंठे। मित्रों इनको कंठ तालव्य भी कह देते हैं, यानी आवाज जीभ तो जा रही है तालु पर ए, और आवाज आ रही है कंठ से ए, यहां से हो रही है, इसलिए तालु कंठे। ये तालव्य और ये तालु कंठे, ये ओष्ठे और ये ओष्ठे कंठे, ये दोनों कंठे, ये तालव्य तालु कंठे, ये ओष्ठे, ये ओष्ठे कंठे। क्यों? ओ होठ तो हो गए आपके, देखो होठ तो आपके पास में गोल है, ये ओष्ठे है तो ओ औ होठ गोल है, लेकिन आवाज आ रही कंठ से ओ, यहां से आवाज आ रही ऊ, केवल यहां से आवाज आती है होठों से, ओ होठों से, होठ तो हो गए गोल और आवाज आ रही कंठ से ओ, इसलिए ओष्ठे कंठे। फिर से देखो मित्रों, ई ई तालव्य और ए आई तालु कंठे, उ ऊ ओष्ठे और ओ औ ओष्ठे कंठे, और बच गए तीन, ए आ औ, ए आ औ, कहां से बोलते हैं? यहां से, ए आ औ। और ए और आ को कहा है हमारे यहां पर कोमल तालव्य, किसमें? हिंदी में। यहां पर आप मित्रों इसको कंठे भी लिख लीजिए, कंठे। संस्कृत में औ तो था नहीं, संस्कृत में औ तो था ही नहीं, ए और आ था, और इसको कंठे कहा है, ए आ कंठे। क्यों फिर ये हिंदी में कोमल तालव्य क्यों कहलाते? इनका उच्चारण स्थान मित्रों बदल गया। कैसे बदल गया? देखो, पहले संस्कृत में ये रहा हमारा कंठ, और यहां से बोला जाता था ए और आ। पहले बताया था आपको, ए आ ए आ, ये कंठ है मेरा, यहां से बोल रहा हूं मैं, ए आ। अब हिंदी में ऐसे नहीं बोलते, हिंदी में बोलते हैं ए आ ए आ, ये कंठ है, ए आ ए आ, अनार, आम। यहां से नहीं बोलते आम, आम नहीं बोलते, हम बोलते हैं आम आम। इसका मतलब हमारा उच्चारण स्थान ऊपर की ओर आ गया। संस्कृत में कंठे था, अब यहां ये कोमल तालु है, यहां से कोमल तालव्य हो गया। तो अब देखिए, नंबर लेने के लिहाज से बता रहा हूं मैं आपको, ए और आ आ जाए, ओ भी आ जाए तो ठीक है। अगर पहला विकल्प इसमें कंठे आए और कोमल तालव्य दोनों विकल्प आ जाए, अगर दोनों विकल्प आ जाए तो कोमल तालव्य सही है। और अगर मान लो कोमल तालव्य विकल्प ही नहीं आए, केवल कंठे आए, जैसा कि अभी पिछली परीक्षा में आ चुका है, तो फिर वो कंठे, ए और आ का आ चुका है प्रश्न, वो फिर वापस प्रश्न आएगा आपके पास। तो मित्रों, ए और आ को कोमल तालव्य और कंठे समझिए। अगर ये दोनों आ जाएं तो कोमल तालव्य सही है, और अगर कोमल तालव्य विकल्प नहीं आए तो कंठे को भी आप सही मान लेना नंबर लेने के लिहाज से। तो अब देखो क्या बात बनी, ई ई तालव्य, ए आई तालु कंठे, कंठे और जोड़ दीजिए, उ उ ओष्ठे और ओ औ ओष्ठे कंठे, कंठे और जोड़ दीजिए, और ए आर ओ ये है कोमल तालव्य, और कंठे आ जाए तो भी सही मान लीजिए। चलिए, आ, ये हमारी पांच विशेषताएं हो गई। तो देखो कैसे, ह्रस्व और दीर्घ के आधार पर, अग्र और पश्च के आधार पर, संवृत और विवृत के आधार पर, वृत्तामुखी और अवृत्तामुखी के आधार पर, और उच्चारण स्थान के आधार पर, ये पांच विशेषताएं हो गई। इसमें ये जो चारों है, चारों, ये तो है प्रयत्न के आधार पर और ये है उच्चारण स्थान के आधार पर। तो दो आधार हो गए, प्रयत्न और उच्चारण स्थान। और प्रयत्न के चार भाग हो गए, चार प्रकार हो गए। पहला प्रयत्न, बोलने में समय कम लेते हो या ज्यादा लेते हो, ये समय का प्रयत्न है। बोलने में जीभ को आगे ले जाते हो या पीछे ले जाते हो, ये जीभ के आगे और पीछे जाने का प्रयत्न है। बोलने में होठों को गोल करते हो या गोल नहीं करते, ये होठों का प्रयत्न है। और गोल बोलने में मुंह बंद रखते हो या खुला रखते हो, ये मुंह के खुला रखने और बंद रखने का प्रयत्न है। ये चारों प्रकार के प्रयत्न हैं और ये हमारा उच्चारण स्थान है मित्रों।
अभी जो कुछ पढ़ा है उसकी मास्टर टेबल है ये आपके पास, और जहां कहीं भी भ्रांति हो इस टेबल से आप अच्छी तरह से इसको समझ सकते हैं। देखो, ए हमारा ह्रस्व है, आ हमारा दीर्घ है, औ भी दीर्घ है, ई फिर ह्रस्व है, बड़ी फिर दीर्घ है, ऊ ह्रस्व है और उसके बाद सभी दीर्घ है। तो हमारे ह्रस्व कितने हो गए? तीन हो गए। ए, ये हमारा ए और ये ई और ये उ, ये हमारे ह्रस्व हो गए और बाकी हो गए दीर्घ। ये ह्रस्व और दीर्घ का मामला है। आगे चलिए, ए हमारा मध्य है और ये ई अग्र है और बड़ी ई भी अग्र है और ए भी अग्र है और आई भी अग्र है। तो ये तो हो गया मध्य और ई ई और ए आई, ये हो गए हमारे अग्र, और बाकी सब क्या बने? पश्च हो गए। बाकी सब पश्च हो गए। ये दूसरी विशेषता हो गई। तीसरी देखिए, हमारी ई और बड़ी ये संवृत है और हमारा ऊ और बड़ा ऊ ये भी संवृत है, ये चार संवृत हो गए। और हमारा आ ये विवृत है, ये आ विवृत है। अब देखो, ई और ई के पास में है ए, ये अर्ध संवृत है, और ऊ और ऊ के पास है ओ, ये भी अर्ध संवृत है, और ये हमारी ऐ अर्ध विवृत है और औ हमारा अर्ध विवृत है, और ये जो अग्रहित है ये भी हमारा अर्ध विवृत है। फिर से देखिए, हमारा ए, आप यहां से शुरू करें, ई और ई ये संवृत है और ऊ और ऊ ये भी संवृत है। ई का पड़ोसी है ए, ये अर्ध संवृत है, और ऊ का पड़ोसी है ओ, ये भी अर्ध संवृत है, और आ हमारा विवृत है, और इसके आ के पास में ए, औ और ऐ और औ, ये सब अर्ध विवृत है। ये चार हमारे अर्ध विवृत हो गए। अगला चलिए देखिए, वृत्तामुखी और अवृत्तामुखी। देखो हमारा ऊ, ऊ, ओ, औ और अ, ये सब हमारे वृत्तामुखी हैं। अ वृत्तामुखी है, ऊ वृत्तामुखी है, बड़ा ऊ वृत्तामुखी है, ओ वृत्तामुखी है और औ वृत्तामुखी है, और बाकी सब अवृत्तामुखी है। अब आप आइए उच्चारण स्थान पर। देखो हमारा ई और ई तालव्य है, और ए और ऐ तालुकंठ्य है, हमारा उ और ऊ ओष्ठ्य है और हमारा और औ ओष्ठ्य कंठ्य है और बाकी बच गए ए आर औ, ये कोमल तालव्य या कंठ्य है। पहला तो सही तो ये कोमल तालव्य है हिंदी में, लेकिन संस्कृत में कंठ्य थे। अगर कोई संस्कृत के आधार पर जो बनाना नहीं चाहिए पेपर, लेकिन बनाते हैं लोग, तो फिर आप इनको कंठ्य भी मान लें। तो मित्रों, ये हमारे हिंदी स्वरों का वर्गीकरण है और इस आधार पर हर की पांच, एक, दो, तीन, चार और पांच, ये पांच पांच विशेषताएं हमारी हो गई। अब मित्रों, हम आगे जो है आ, हिंदी स्वर का ये जो सामान्य रूप है और अनुनासिकता वाला रूप की और बात करते हैं। देखो, ये हमारा ए आई उ ए आई ओ औ, ये तो है सामान्य रूप। मुंह से हवा निकलती है, नाक बंद कर ले हम, ए आई उ बोल लेंगे, लेकिन मुंह के साथ साथ नाक से भी जो हवा निकलती है वो है ए आ ई। लेकिन देखो ई ऊपर मात्रा आते ये ऊपर आ गई मात्रा, ये थी चंद्रबिंदी। अब ऊपर मात्रा आने के कारण चंद्रबिंदी को लिखने में दिक्कत है, इसलिए इसको बिंदी लिख देते हैं। यहां पर चंद्रबिंदी किस्म बदल गई बिंदी में, ऊ ऊ ए, ऊपर मात्रा नहीं है तो चंद्रबिंदी चलेगी। फिर यहां पर मात्रा आ गई तो चंद्रबिंदी किस्म बदल गई बिंदी में, ओ में ऊपर मात्रा बिंदी, औ में बिंदी। ये हमारे अनुनासिकता वाले स्वरों का रूप है जो चंद्रबिंदी और ऊपर मात्रा आ जाने के कारण यहां पर, यहां पर और यहां पर और यहां पर, यहां चंद्रबिंदी किस्म बदल गई, बिंदी में बदल गई। ये हमारे अनुनासिकता वाले, तो अनुनासिकता वाले स्वर के उच्चारण में मुख के साथ साथ नाक से भी हवारी हवा निकलती है। तो ये हमारे सामान्य रूप भी हैं, ये तो हमारे सामान्य रूप है और ये अनुनासिकता वाला रूप है और ये अनुनासिकता है और इस पर प्रश्न आ चुका है। ये अनुनासिकता किसकी विशेषता है? स्वर की विशेषता है। जब स्वर को मुंह के साथ साथ नाक से भी बोलते हैं, ये स्वर की विशेषता है। आ, मित्रों, हम यहां पर हमारे स्वर का वर्गीकरण का ये चैप्टर पूरा करते हैं। अब आप कल अपने घर पर ये इस तरह के ये डायग्राम बनाएंगे आप, और यहां पर ई और ई, और यहां पर उ और उ, यहां पर ए और यहां पर आई, यहां पर ओ और यहां पर औ, और यहां पर ए और यहां पर आ, और यहां पर लिखेंगे औ। ये इस तरह से आप डायग्राम बनाएंगे और फिर आप देखेंगे ये हमारे अग्र स्वर हैं, ये हमारा मध्य स्वर है, ये हमारे पश्च स्वर हैं, ये हमारे संवृत स्वर हैं और ये हमारे अर्ध संवृत है और ये हमारा विवृत है और चारों हमारे अर्ध विवृत है।
ये हमारे उ, ओ, औ, ओ, ये वृत्तामुखी हैं और ये हमारे अवृत्तामुखी हैं। ई ई तालव्य है, ए ऐ तालुकंठ्य है, उ उ ओष्ठ्य है, ओ औ ओष्ठ्य कंठ्य है और ए और ओ कोमल तालव्य या कंठ्य है। ये बिल्कुल यो तैयार हो जाएगा। अब आप घर से अभ्यास करके आइएगा और फिर हम लोग व्यंजन पर काम करेंगे।